गुद मारीं दियर चुड़ेंट रेज़ेंट रावे हैं तो ये दोनों बर्ड्ड जो हैं सेम दिख रही हैं बट कैसे इनकी संगती का असर इन पर पड़ता है एक जो है रोबर्ड के पास रहता है और दूसरा रिशी के आश्रम में तो वो किस तरह से बोलते हैं, so let's read with explanation There once lived a bird and her two newborn babies in a forest एक जंगल में एक बड़ा पक्षी और उसके दो चोटे babies थे They had a nest in a tall sheddy tree and there the mother bird took care of her little ones day and night Shady means चायादार पेड, तो उनका एक nest था, एक बड़ा सा nest, एक चायादार पेड उनके उपर वो जो रहते थे और mother bird जो थी, दिन रात अपने बच्चों की देख बाल करती थी Little ones means छोटे बच्चों की One day there was a big storm, एक बहुत बड़ा तुफान एक दिन आया तो there was thunder, lightning and rain और बहुत ज़ादा बिजली की चमक हो रही थी और बारिश हो रही थी And the wind blew down many trees और हवा के कारण बहुत सारे पेड जो हैं तूच चुके थे The tall tree in which the birds lived also came down और वो बड़ा सा पेड जहां पर birds रहते थे वो भी तूच गया था A big heavy branch hit the nest and kill the bird एक बहुत बड़ी branch ने पूरे tree को hit कर दिया और इससे क्या हुआ mother bird की death हो गई Fortunately for the baby birds the strong wind blew them away to the other side of the forest Fortunately for the baby birds So fortunately means so भगय से अच्छी किसमत से वो baby birds दोनों बच गए थे और जो हवा थी और उनको उड़ा कर जंगल के दूसरी और ले गई थी One of them came down near a cave where a gang of robers lived अब यह यहां बताया कि दोनों पक्षि कहां कहां गिरे थे तो एक उन में से गिरा robers के पास और the other landed अब आउटसाइडर रिशी ज आश्रम a little distance away और जो दूसरा था वो रिशी के आश्रम पर थोड़ी दूरी पर जा गिरा Days passed and the baby birds became big birds अब दिन बीचते गए और जो baby birds है वो अब बड़े पक्षी बन गए थी One day the king of the country came to the forest to hunt Hunt means शिकार करने के लिए तो एक बार उसी देश का राजा जंगल में शिकार करने के लिए आया He saw a deer and rod after it और उसने एक deer देखा और उसका पीछा करने लगा It ran deep into the forest followed by the king और राजा उसका पीछा करते करते बहुत दूर तक निकल गया Soon the king lost his way and didn't know where he was और उसका पीछा करते करते राजा को अब अपना रास्ता को गया और उसको हिरन भी दिखाई नहीं दिया और उसको खुद को नहीं पता है कि अब वो कहां पहुँच गया He rode on for a long time till he came to the other side of the forest और इस तरह से वो उसका पीछा करते रहा और जंगल के दूसरी तरह तक पहुँच गया Very tired by now he got off his horse and sat down under a tree and stood near a cave Got off means उत्रा अब वो बहुत थक चुका था और अपने घोडे से उत्रा और एक पेवड के नीचे आराम करने के लिए बैठ गया And stood near a cave और वो जहां कहां आराम कर रहा था एक गुफा के नस्दीक Suddenly he heard a voice cry out Quick hurry up there is someone under the tree जल्दी करो कोई है जो ट्री के नीचे आ है Come and take his jewels and his horse जल्दी आओ और उसके सारे हीरे ज्वारात लेलो और उसका घोड़ा भी लेलो Hurry or else he'll slip away जल्दी करो नहीं तो वो slip हो जाएगा यानी भाग जाएगा The king was amazed और राजा हैरान हो गया He looked up and saw a big brown baby bird on the tree under which he was sitting और उसने उपर देखा और देखा कि एक बड़ा सा brown bird जो कि जिस tree के नीचे वो बैठा था वहीं उसी पेड पर वो पक्षी बैठा बोल रहा था कि जो आओ जल्दी से इसके ज्वारात लेलो He also heard faint noises, faint noises होते हैं धीमी-धीमी सी आवाजें उसने सुनी Issuing from the cave जो कि गुफा से आ रही थी He quickly got on to his horse उसको लगा कि रोबर जाने वाले वो जल्दी से अपने घोड़े पर चड़ा and rode away as fast as he could और इतनी तेजी से चल गया जितनी की तेजी से वो जा सकता था Soon he came to a clearing which looked like an आश्रम तो जल्दी से वो एक दूसरी जगा पहुंचा जो की आश्रम की तरह दिखाई दे रहा था It was the Rishi's आश्रम ये रिशी का आश्रम था The king tied his horse to a tree and sat down in its shade तो what's the meaning of tied? Tied means bandha तो उसने अपने घोड़े को bandha और पेड़ के नीचे आराम करने के लिए बैठ गया Suddenly he heard a gentle voice announce Welcome to the आश्रम sir, please go inside and rest फिर से उसने एक gentle means प्यारी सी आवाद सुनी जो की कह रहा था कि आश्रम में आराम कीजिए आपका स्वागत है अंदर आईए और rest कीजिए The Rishi will be back soon, Raja जल्दी ही आ जाएंगे There's some cold water in the pot तो यहाँ ठंडा पानी pot means घड़े में घड़े में ठंडा पानी रखा है Please make yourself comfortable तो अपने आपको comfortable feel कीजिए The king looked up and saw a big brown bird in the tree तो Raja ने उपर देखा और एक बड़ा सा brown color का पक्षी जैसा उसने पहले देखा था, same उसी type का He was amazed, तो फिर से हैरान हुआ This one looks like the other bird inside the cave He sat to himself loudly और उसने अपने आप से कहा कि ये तो bird बिलकुल उसी तरह दिखता है जो मैंने गुफा में देखा था You are right sir, answered the bird He is my brother but he has made friends with rovers Yes आप सही सोच रहे हैं sir उसने राजा से कहा तो वह मेरा भाई है बट उसने लुटेरों के साथ friendship बना रखी है उसका उनका friends है He now talks as they do और उसी तरह बात करता है जैसे वो करते हैं He doesn't talk to me anymore वो मुझसे भी बात नहीं करता Just then the Rishi entered the ashram और उसी समय Rishi भी ashram में enter करते हैं Welcome sir, he said to the king Please come inside and make yourself at home तो Rishi ने राजा से कहा आईए आपका स्वागत है आईए अंदर आईए और अपने इसको घर जैसा ही समझे You look tired आप बहुत थके हुए feel कर रहे हैं आप बहुत थके हुए से लग रहे हैं Rest for a while कुछ देर के लिए आराम कीजिए Then you can share my food तब आप हमारे साथ भोजन कर सकते हैं The king told the Rishi The story of the two birds And how each had behaved so differently Though they looked so alike Alikes mean Alike means same समान तो कि राजा ने Rishi को स्टोरी बताई दोनों birds की और ये बताया कि कैसे दोनों birds differently behave करते हैं जबकि वो दोनों ही same दिखते हैं The forest is full of surprises ये forest जो है पूरा surprises से यानि हैरानी भरी बतों से भरा हुआ है The holy man smiled Holy man यहां किसको का गया Rishi को तो वो Rishi जो थे वो उनों ने smile किया हसे and said और कहा After all one is known by the company one keeps After all कि जो एक कोई भी विक्ती है वो अपनी company के दोरा ही जाना जाता है That bird has always heard the talk of robers ये इस bird ने हमेशा robers यानि लुटेरो की बाते सुनी है तो he imitates Imitates means नकल करना, copy करना and talks about robbing people तो वो उनी की नकल करता है और उनी की तरह बात करता है This one has repeated what he has always heard और ये जो मेरी बात सुनता है ये हमें ही repeat करता है He welcomes people to the ashram वो आश्रम में आई लोगों का स्वागत करता है Now come inside and rest आईए और आराम कीजिए I'll tell you more about this place मैं आपको इन फक्षियों और इन प्लेस इस प्लेस के बारे में कुछ और बताऊंगा So this is all about the chapter So bye, have a nice day